हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो Euphorbia plant के ऊपर है। तो मुझे इन्हें बड़े से पॉट में लगाना है दोस्तों, क्योंकि ये छोटा सा पॉट है और इनमें मिट्टी की भी बहुत ही ज़्यादा कमी है और एक कटिंग से तैयार किया गया है दोस्तों। दो प्लांट मेरे पास यूफोरबिया का था, एक पिंक और एक वाइट, लेकिन दोस्तों दोनों को दोनों जो है गल गए, बेकार हो गए। बारिश के दिनों में काफ़ी पानी भर गया था और मैं ध्यान नहीं दी, और लेकिन संजोग अच्छा था ना कि मैं इनकी कटिंग निकाल कर लगा ली थी। कटिंग तो अच्छी तरह से लग गई और एक गिर गए थे, मुझे मालूम नहीं था, और बच्चों ने उठा के जो है ऐसे ही रख दिया, जबकि देखिए मिट्टी बहुत ही कम है। तो मैंने सोचा कि चलिए इन, इनकी भी थोड़ा सा देखभाल कर ली जाए। इनके जो फूल होते हैं ना बहुत ही अच्छे लगते हैं, गुच्छों में खिलते हैं और काफ़ी दिनों तक इनके जो फूल होते हैं टिके रहते हैं। इनकी कटिंग भी लगाना बहुत ही आसान होता है दोस्तों, बहुत ही आसान। मैंने कई बार लगाया भी है, तो कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। कम केयर में यूफोरबिया का पौधा आपके गार्डन में बराबर पड़ा रहेगा। तो अभी तो बारिश नहीं हो रही, लेकिन बारिश आने का सबको इंतज़ार है। बारिश हो जाएगी तो सबके गार्डन में काफ़ी हरियाली होगी। तो उससे पहले थोड़ा बहुत काम कर लेना चाहिए मेरी समझ से। जो भी मतलब ऐसी हालत में पौधे दिखे ना तो उनको सही कर लेना चाहिए, ताकि बरसात के दिनों में केवल इन्हें अच्छे से मौज करना हो। तो दोस्तों मैं इन्हें निकालूंगी, निकाल कर जो लगाऊंगी, लगाना भी बहुत ही आसान है। यहाँ पे देखिए बड़ा सा गमला मैंने ले लिया, इसमें मिट्टी पहले से भरी हुई है, रेत वाली मिट्टी है, लेकिन मैं इनमें थोड़ा सा गोबर की खाद डालूंगी। गोबर की खाद डालने के बाद ना ऐसे ही इन्हें छोड़ दूंगी। फिर उसके बाद यूफोरबिया मेरे गार्डन में काफ़ी बड़ा होगा, स्वस्थ होगा और फिर उसके बाद फूल देगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम इस तरह से गुड़ाई करके मिट्टी को उभार लेते हैं, फिर उसके बाद इसमें खाद डालते हैं। तो दोस्तों मैंने गोबर की खाद मिला ली और अब इनमें लगाऊंगी यूफोरबिया। ये ऐसा पौधा है ना कि इनमें पानी की बहुत ही कम ज़रूरत होती है और कम केयर में आपके गार्डन में ये सालों साल बने रहते हैं। इस तरह से मिला लेते हैं। और मैं आपको बताऊं कि जिस गमले में हम इन्हें लगाते हैं उनमें होल अच्छी तरह से चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर पानी जमा होगा तो यूफोरबिया का जो पौधा है गलने लगेगा, बेकार हो जाएगा। इस तरह से छोटा सा गड्ढा बना लेते हैं, फिर उसके बाद इन्हें निकाल कर लगा देते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों हमने इन्हें निकाल दिया है और बहुत ही अच्छी तरह से देखिए जड़ें तैयार है, देख पा रहे हैं आप लोग। और इसमें बहुत ही आराम से हम इसे रख देंगे। रखने के बाद किनारे किनारे से मिट्टी चढ़ाएंगे। तो दोस्तों यूफोरबिया का पौधा हमने बड़े से पॉट में लगा दिया और अब हम इनमें पानी दे देते हैं और खूब अच्छी तरह से पानी दे देंगे ताकि इनमें अच्छी खासी नमी बनी रहे। और जैसे ये बिल्कुल मतलब इनकी मिट्टी सूख जाती है तब जाके हम फिर से दोबारा इनमें पानी देंगे।
और ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पे इन्हें दो चार घंटे की धूप मिलती रहे। अब जाके थोड़ी सी राहत हुई, हवा चालू हुई है, क्योंकि चौवालीस डिग्री सेल्सियस तापमान, दिमाग ख़राब है। तो इस तरह से जो भी हमारे प्लांट थोड़े बहुत इस तरह से पड़े हुए हैं तो बारिश आने से पहले हम सबकी देखभाल कर लेते हैं ताकि जो है बारिश का पानी मिलने के बाद ये काफ़ी हरे भरे हों, इन्हें कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, इस तरह से Euphorbia आप भी लगा सकते हैं और इनकी कटिंग लगाना चाहते हैं ना तो कटिंग भी लगाना बहुत ही आसान है। छोटी बड़ी कटिंग आप लगा दीजिए और कटिंग लगाने के बाद इन्हें बार बार नहीं छूना है, तब जाके आपकी Euphorbia आपके गार्डन में बनी रहेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।